StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
दोस्तों, हमारी ज़िंदगी में मैथमेटिक्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। बिना मैथ्स के तो सोसाइटी को इमेजिन ही नहीं किया जा सकता, क्योंकि पूरी ह्यूमन लाइफ ही मैथमेटिक्स के इर्द गिर्द घूमती है। अगर मैथमेटिक्स ना होती तो ना फिजिक्स के प्रिंसिपल स्टैब्लिश हो पाते और ना ही मेडिकल साइंस इतनी तरक्की कर पाती। यहाँ तक कंप्यूटर और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो हमारे आज और आने वाले कल का आधार है, वो भी मैथमेटिक्स की ही then है। ह्यूमन लाइफ छोड़िए, यूनिवर्स के एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट्स भी मैथमेटिकल इक्वेशंस में ही बंधे हुए हैं। घड़ी की सुइयों से लेकर साल, महीने, दिन, घंटे, सीजन सभी मैथमेटिक्स से जुड़े हुए हैं। इसलिए कहते हैं कि जिंदगी भी मैथ्स के फॉर्मूला की तरह है। अगर समझ में आ जाए तो आसान, वरना एक उलझी हुई पहेली। वैसे तो मैथमेटिक्स के थ्रू हमारी लाइफ को इजी और अपनी रिसर्च से साइंस को इवेंटफुल बनाने वाले मैथमेटिशियंस की लिस्ट काफ़ी लंबी है, लेकिन इस लिस्ट में एक ऐसा नाम भी है जो सुनहरे अक्षरों में दर्ज है। शायद आपको जानकर हैरानी होगी कि एक ऐसा इंडियन मैथमेटिशियन जिसे गरीबी के कारण कई बार भूखा रहना पड़ा और उसकी ज़िंदगी स्ट्रगल से भरी होने के बावजूद भी उन्होंने मैथ्स के कई ऐसे फॉर्मूलाज एस्टैब्लिश किए जिससे दुनिया भर के लोगों की ज़िंदगी आसान हो गई। दोस्तों, उस ग्रेट मैथमेटिशियन का नाम है srinivasa ramanujan. यूं तो इंडिया ने दुनिया को आर्यभट्ट से लेकर नीना गुप्ता तक बहुत से रिनोन्ड मैथमेटिशियंस दिए और इसीलिए मैथ्स की दुनिया में इंडिया का कंट्रीब्यूशन भी अनपैरेलल्ड है। लेकिन फिर भी इतने इंडियन मैथमेटिशियन के बीच srinivasa ramanujan का एक खास स्थान है और उसका अंदाज़ा आप इस बात से लगा सकते हैं कि वैसे तो दुनिया भर में 14 मार्च को वर्ल्ड मैथ्स डे मनाया जाता है, लेकिन हम इंडियंस ramanujan को श्रद्धांजलि देने के लिए उनके जन्म दिवस यानी कि 22 December को ही नेशनल मैथमेटिक्स डे के रूप में मनाते हैं। तो दोस्तों, आज के हमारे इस वीडियो डिस्कशन में हम इंडिया के इन्हीं मशहूर मैथमेटिशियन srinivasa ramanujan के बारे में जरा और करीब से जानेंगे और साथ ही चर्चा करेंगे कि आखिर मैथ्स में उन्होंने ऐसा क्या जलवा बिखेरा कि आज भी दुनिया उनकी काबिलियत का लोहा मानती है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो की इंपॉर्टेंस यूपीएससी मेंस के जीएस पेपर 3 के साइंस एंड टेक में achievements of Indians in science and technology के सब टॉपिक के लिए इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में हम वीडियो के अंत में और भी बात करेंगे, पर फिलहाल के लिए अपने डिस्कशन को हम आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, आपको इंटरप्ट करने के लिए माफ़ी, पर यह कोई ऐड नहीं है, बस आपसे एक ऐसी इंफॉर्मेशन साझा करनी है जिसकी मदद से हम एजुकेशन को अफोर्डेबल बनाने की तरफ एक इंपॉर्टेंट कदम उठा रहे हैं। study iq ने अपना UPSC pre plus mains live foundation batch start किया है, जिसमें आपको सारा का सारा कंटेंट लाइव दिया जाएगा। 900 प्लस आवर्स का live content, one to one mentorship, current affairs programs, prelims के practice questions, mains answer writing practice और भी बहुत कुछ, मात्र 18,999 के डिस्काउंटेड प्राइस पर अगर आप AG live coupon code use करते हैं।
और दोस्तों साथ ही साथ optional subjects PSIR and geography के भी बैचेस स्टार्ट होने वाले हैं, जिन्हें आप 12,499 के डिस्काउंटेड प्राइस पर अवेल कर सकते हैं अगर आप AG live coupon code use करते हैं। उन बैचेस में क्लासेस की शुरुआत twenty second of August morning eight AM से हो रही है। इस बात से रिलेटेड सभी इंपॉर्टेंट लिंक्स आप बाकी सभी अपडेट्स के लिए आप मुझे मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों srinivasa ramanujan का पूरा नाम श्रीनिवास अयंगर ramanujan था। इस ग्रेट मैथमेटिशियन का जन्म 22 December 1887 को तमिलनाडु के थंजावुर डिस्ट्रिक्ट के कुंभकोणम के पास एक गांव इरोड में हुआ था। बेहद गरीब परिवार में पैदा हुए ramanujan ने अपनी लाइफ में शुरू से ही बहुत स्ट्रगल देखा। उनके पिता के श्रीनिवास अयंगर कुंभकोणम में कपड़े की एक ट्रेडर के यहाँ बुक कीपर थे, जबकि उनकी मदर कोमल तामल लोकल टेम्पल में भजन गाती थी, जिसके बदले में उन्हें थोड़े पैसे मिल जाया करते थे। दोनों की कमाई से बड़ी मुश्किल से घर के खर्चे निकल पाते थे। इसी बीच 1889 में चिकन पॉक्स की वजह से उनके सभी भाई बहनों की डेथ हो गई, लेकिन वो चिकन पॉक्स को मात देते हुए ठीक हो गए। आपको बता दें कि अपनी काबिलियत से मैथमेटिक्स की फील्ड में रिवॉल्यूशन लाने वाले ramanujan जन्म के बाद लगभग तीन साल तक बोल नहीं पाते थे, जिस वजह से उनके घर वाले भी उन्हें म्यूट ही समझते थे। लेकिन बाद में वो अपने आप ही बोलने लगे और उसके बाद अक्टूबर 1892 में ramanujan का एडमिशन एक लोकल स्कूल में हुआ। लेकिन तभी किसी ने सोचा भी नहीं था कि जिस बच्चे को तब तक ठीक से काउंटिंग भी नहीं आती थी, वो आगे जाकर वर्ल्ड का इतना बड़ा मैथमेटिशियन बनेगा। दस साल की उम्र में ramanujan प्राइमरी में डिस्ट्रिक्ट के टॉप स्टूडेंट बन गए। इसके बाद उन्होंने अपने डिस्ट्रिक्ट के कुंभकोणम टाउन हाई स्कूल से हाई स्कूल की स्टडी शुरू की। मैथमेटिक्स के सब्जेक्ट में ramanujan का एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंट बचपन से ही दिखने लगा था। वो अपने स्कूल का मैथ्स का तीन घंटे का क्वेश्चन पेपर तीस मिनट में ही सॉल्व कर दिया करते थे। मैथमेटिक्स के जिन क्वेश्चंस को बड़े-बड़े प्रोफेसर्स भी कई स्टेप्स में सॉल्व किया करते थे, उन्हें ramanujan पलक झपकते ही सॉल्व कर दिया करते थे। दोस्तों आपको ये बात जानकर शायद हैरानी होगी कि घर का खर्च निकालने के लिए सेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ने वाला ramanujan ग्रेजुएशन के स्टूडेंट्स को ट्यूशन भी पढ़ाया करते थे। यही नहीं, कहा जाता है कि एक बार ramanujan को अपनी स्कूल की लाइब्रेरी में मैथमेटिक्स की एक बुक मिली, जिसका नाम था a synopsis of elementary results in pure and applied mathematics. ये बुक पढ़ने के बाद ही मैथ्स को लेकर उनके अंदर एक जुनून जाग गया। बारह साल की उम्र में उन्होंने मैथमेटिक्स की सेल्फ स्टडी शुरू की और cubic equations and arithmetic and geometric series पर अपना रिसर्च वर्क शुरू कर दिया।
यही नहीं, 16 साल की उम्र में उन्होंने क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करने का अपना खुद का एक नया ही मेथड इन्वेंट कर दिया। इसी दौरान ramanujan ने अपने स्कूल में मैथमेटिक्स प्राइज जीता, जिससे उन्हें कुंभकोणम गवर्नमेंट आर्ट्स कॉलेज में पढ़ने के लिए स्कॉलरशिप भी मिली। लेकिन ramanujan मैथमेटिक्स को लेकर इतने ऑब्सेस्ड थे कि दूसरे सब्जेक्ट्स पर उनका कोई ध्यान नहीं रहता था। ऐसे में वो इलेवेंथ में मैथ्स को छोड़कर बाकी सभी सब्जेक्ट्स में फेल हो गए और इसके चलते उन्हें यह स्कॉलरशिप मिलनी बंद हो गई। इसके बाद 1905 में ramanujan मद्रास गए और वहां पचैयापास कॉलेज में इनरोल हुए, लेकिन यहाँ भी वो नॉन मैथमेटिकल एग्जाम्स में फेल हो गए, जिसके बाद उन्होंने फॉर्मल एजुकेशन को ही अलविदा कह दिया। इन सारे इश्यूज के बावजूद मैथमेटिक्स को लेकर उनकी लगन कम नहीं हुई। ramanujan की इकोनॉमिकल कंडीशन ऐसी थी कि वो बड़ी मुश्किल से पेन और पेपर अफोर्ड कर पाते थे और इसीलिए वो अपनी ज़्यादातर मैथमेटिकल रिसर्च स्लेट और चौक की मदद से ही किया करते थे। पर 1907 की शुरुआत में 19 साल की उम्र में उन्हें पैसों की काफ़ी दिक्कत होने लगी और कई बार तो उनके भूखे रहने तक की नौबत आने लगी। लेकिन ramanujan अपने चुने हुए रास्ते पर बढ़ते रहे और मैथमेटिक्स को लेकर उनका डिवोशन कम नहीं हुआ। हालांकि उनके पास मैथ्स की फॉर्मल एजुकेशन बहुत कम थी, लेकिन फिर भी वो न्यू थ्योरम्स डिस्कवर करते रहे। मैथ्स के जिन फॉर्मूला को सॉल्व करने में बड़े-बड़े मैथमेटिशियंस को घंटों लग जाते थे, उसे ramanujan मिनटों में सॉल्व कर दिया करते थे। महज 32 साल की उम्र में उन्होंने 3900 से ज़्यादा थ्योरीज बनाई, जिनकी मदद से मैथ्स के अनसॉल्वेबल क्वेश्चंस भी सॉल्व कर दिए जाते हैं। इन्हें लैंग्वेज ऑफ मैथमेटिक्स में आइडेंटिटीज एंड इक्वेशंस कहा जाता है। अपनी लाइफ के अप्स एंड डाउन्स के बीच 1909 में ramanujan की शादी जानकी देवी नाम की लेडी से हुई। शादी होने के बाद उनके ऊपर और भी ज़्यादा इकोनॉमिकल प्रेशर आ गया। ramanujan जब अपनी इकोनॉमिकल क्राइसिस से जूझ रहे थे, तब इसी बीच उनकी मुलाकात नेल्लोर के डिस्ट्रिक्ट जज रहे श्री राव से हुई। श्री राव ने ramanujan की काबिलियत को परखते हुए उन्हें फाइनेंशियली हेल्प करने की कोशिश की, लेकिन ramanujan जो एक सेल्फ रिस्पेक्टिंग पर्सन थे, उन्होंने ये फाइनेंशियल हेल्प लेने से इनकार कर दिया। बल्कि उन्होंने श्री राव से रिक्वेस्ट की कि यदि वो उनकी मदद करना ही चाहते हैं तो पैसे देने के बजाय उन्हें उनकी काबिलियत के अनुसार कोई जॉब दिलवा दें, जिससे वो अपने बल पर अपने परिवार का भरण पोषण कर सकें और साथ ही अपने रिसर्च वर्क को भी कंटिन्यू रख सकें। आखिरकार ramanujan को मद्रास पोर्ट के ऑफिस में 30 रुपए पर मंथ की सैलरी पे जॉब मिल गई। जॉब के दौरान फुर्सत होते ही ramanujan अपने मैथमेटिकल रिसर्च में लग जाते थे। ऑफिस का दूसरा स्टाफ जब लंच और टी ब्रेक लेता था, उस समय भी ramanujan इस सबसे अलग अपनी मैथमेटिक्स की दुनिया में ही एब्जॉर्ब रहा करते थे।
दोस्तों, कहते हैं कि टैलेंट की स्मेल छुपाए नहीं छुपती। ऐसा ही कुछ ramanujan जी के साथ हुआ। जॉब के दौरान इत्तेफाक से उनके लिखे फॉर्मूलाज एक दिन एक ब्रिटिश ऑफिसर के हाथ लग गए। उस ऑफिसर का भी मैथमेटिक्स में काफी इंटरेस्ट था, लेकिन इतनी हाई लेवल मैथमेटिक्स के फॉर्मूले उसके भी समझ से परे थे। ऐसे में उन्होंने ramanujan से पूछा कि वो किस बुक से ये फॉर्मूले सीख रहे हैं। इसके जवाब में ramanujan ने कहा कि उनके पास कोई बुक नहीं है और ये सब फॉर्मूले उन्होंने खुद ही इन्वेंट किए हैं। इससे इंप्रेस होकर उस ऑफिसर ने ramanujan को ब्रिटेन भेजने का फैसला किया और इसके लिए पैसों का इंतजाम भी कर लिया। लेकिन बिना किसी फॉर्मल डिग्री के ramanujan का किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन होना मुश्किल था। इस बीच 1911 में इंडियन मैथमेटिक्स सोसाइटी के जर्नल में ramanujan का 17 पेजेस का एक पेपर पब्लिश हुआ जो बर्नौली नंबर्स पर बेस्ड था, और यहाँ से ramanujan की पहचान इंडिया के एक रिनोन्ड मैथमेटिशियन के रूप में स्थापित होनी शुरू हो गई। अपने वेल विशर्स के कहने पर 1913 में ramanujan ने अपनी रिसर्च की एक कॉपी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर जे एच हार्डी को भेज दी। तब हार्डी दुनिया के जाने माने मैथमेटिशियंस में से एक थे। ramanujan का रिसर्च जो कि रैशनल इक्वेशंस पर बेस्ड था, उसका जादू हार्डी पर कुछ इस कदर चला कि उन्होंने ramanujan को अपने पास आकर रिसर्च करने के लिए इनवाइट किया। लेकिन ramanujan एक ऑर्थोडॉक्स ब्राह्मण फैमिली से आते थे। उनकी मदर नहीं चाहती थी कि उनका बेटा ब्रिटेन जाए और वेस्टर्न कल्चर उस पर हावी हो। ऐसे में ramanujan ने अपनी माँ की बात मानते हुए फॉरेन ट्रिप के प्रपोजल को पोस्टपोन कर दिया। हालांकि बाद में उनकी माँ ने कुछ शर्तों के साथ उन्हें ब्रिटेन जाने की इजाज़त दे दी और इस तरह ramanujan ब्रिटेन चले गए। लेकिन ब्रिटेन पहुंचकर वहां के ह्यूमिड क्लाइमेट में एडजस्ट होने में ramanujan को काफ़ी दिक्कतें हो रही थीं, पर फिर भी वो अपने काम में लगे रहे। इस बीच उनके कई रिसर्च पेपर भी पब्लिश हो चुके थे, जिससे ग्लोबल लेवल पर भी उन्हें रिनोन्ड मैथमेटिशियंस के बीच एक पहचान मिलने लग गई थी। इसी तरह ramanujan 3 साल तक प्रोफेसर हार्डी और प्रोफेसर लिटिलवुड के साथ मैथ्स के रिसर्च में जुटे रहे। यहाँ उन्होंने मैथमेटिक्स की फॉर्मल स्टडी भी की और इसके चलते 1916 में ramanujan को कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री मिली और 1918 में वो रॉयल सोसाइटी ऑफ लंदन में मेंबर भी बन गए। और ये सब तब हो रहा था जब इंडिया में ब्रिटिश रूल के दौरान किसी भी दूसरे इंडियन को ऐसा कोई भी प्रिविलेज नहीं मिल रहा था। ऐसे में ramanujan को रॉयल सोसाइटी का मेंबर बनाना एक बड़ी बात थी। दोस्तों, शायद आपको ये बात जानकर आश्चर्य होगा कि उस समय तक रॉयल सोसाइटी की हिस्ट्री में ramanujan सबसे छोटी उम्र के मेंबर थे। यही नहीं, रॉयल सोसाइटी की मेंबरशिप के बाद वो ट्रिनिटी कॉलेज की फेलोशिप पाने वाले पहले इंडियन भी बने। लेकिन बदकिस्मती से ramanujan के जीवन में मैथमेटिक्स के अलावा भी एक ऐसा साथी था जो जीवन भर उनसे जुड़ा रहा, और वो थी उनकी खराब सेहत।
ramanujan बचपन से ही अक्सर बीमार रहते थे। यही नहीं, जब ramanujan ब्रिटेन में थे तब उनकी वाइफ और फैमिली इंडिया में ही रह रही थी। अपनी फैमिली से इस कम्युनिकेशन गैप और अनजान देश में अकेले रह जाने के चलते ramanujan डिप्रेशन का शिकार हो गए और उनकी हालत बिगड़ने लगी। इसी बीच अपनी लगातार खराब होती सेहत और डिप्रेशन से तंग आकर ramanujan एक दिन सुसाइड करने के लिए रेलवे ट्रैक पर भी जा लेटे थे, लेकिन ट्रेन ड्राइवर की सूझबूझ से उनकी जान बच गई। इस इंसिडेंट में बच जाने के बाद भी ब्रिटेन में मौसम की मार, टायरलेस वर्क और lack of proper health services की वजह से उन्हें ट्यूबरक्लोसिस हो गया। पर बीमार होने के बाद भी उन्होंने अपना रिसर्च वर्क बंद नहीं किया। ऐसे हालत में भी ramanujan मैथमेटिक्स के लिए इतने डिवोटेड थे कि बीमारी में बेड पर लेटे लेटे भी वो थ्योरम लिखा करते थे, जिनके बारे में पूछने पर वो कहते थे कि ये थ्योरम्स उन्हें सपने में आते हैं। हालांकि अपनी बीमारी की वजह से वो इंडिया आना चाहते थे, लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वॉर की वजह से उन्हें काफ़ी वेट करना पड़ा और 1919 में वॉर खत्म होने के बाद ही वो इंडिया आ सके। तब तक इंडिया के लोग उनके रेपुटेशन से अच्छी तरह वाकिफ हो चुके थे। यहाँ पहुंचते ही लोगों ने उन्हें सलाखों पर बिठाया। इंडिया आने के बाद ramanujan की बीमारी के ट्रीटमेंट के लिए हर तरह के एफर्ट्स लगाए गए, लेकिन उस वक्त ट्यूबरक्लोसिस का कोई रिलायबल ट्रीटमेंट नहीं था। इसका नतीजा ये हुआ कि 26 अप्रैल 1920 को मैथमेटिक्स की कॉम्प्लेक्स दुनिया को आसान बना देने वाले ये जादूगर दुनिया को अलविदा कह देते हैं। तब ramanujan की उम्र महज 32 साल की थी, लेकिन इतनी सी उम्र में उन्होंने जो हासिल किया वो कोई नहीं कर सकता। दोस्तों, यूँ तो ramanujan ने मैथमेटिक्स के फील्ड में बहुत से अनप्रेसिडेंटेड कंट्रीब्यूशंस दिए हैं। उन्होंने अपनी छोटी सी जिंदगी में बिना किसी हेल्प के हजारों इक्वेशंस कंपाइल किए, जिनमें खास थे Ramanujan prime, Ramanujan theta functions, division formula, Mach theta and divergent series theory. इस तरह 1919 में ramanujan ने मॉक थीटा का कॉन्सेप्ट डेवलप किया, जिसे आगे जाकर यूनिवर्स की सबसे बड़ी पहेली ब्लैक होल को सुलझाया जा सका। वहीं 1729, जिसे हार्डी ramanujan नंबर भी कहा जाता है, जीटा फंक्शन और की फंक्शनल इक्वेशंस पर उनके किए गए काम और उनके द्वारा पाई सीरीज पर की गई डिटेल्ड रिसर्च एडवांस मैथमेटिक्स की दुनिया में मील के पत्थर कहलाते हैं। यही नहीं, मैथमेटिक्स की फील्ड में उनके कंट्रीब्यूशंस उनकी मौत के बाद भी जारी रहे, और क्योंकि उनकी डेथ के बाद उनकी बहुत सारी अनएडिटेड और अनपब्लिश्ड मटेरियल सामने आते रहे। उनके मैथमेटिकल रिसर्च का एक ऐसा ही पुराना रजिस्टर 1976 में ट्रिनिटी कॉलेज की लाइब्रेरी में मिला था, जिसमें कई थ्योरम और फॉर्मूले थे। इस रजिस्टर के थ्योरम अपने वक्त से इतने आगे थे कि इनकी मिस्ट्री अभी भी पूरी तरह सॉल्व नहीं हो पाई है। इस रजिस्टर को रामानुजन्स नोटबुक के नाम से जाना जाता है। यही कारण है कि ramanujan की मैथमेटिक्स की खोज ने उन्हें कार्ल फ्रेडरिच गॉस, and Leonhard Euler जैसे ग्रेटेस्ट मैथमेटिशियंस की कतार मिलाकर खड़ा कर दिया। दोस्तों, srinivasa ramanujan को man who knew infinity कहा जाता है, क्योंकि मैथमेटिक्स में उन्होंने जो कंट्रीब्यूट किया उसमें 60% से ज़्यादा इन्फिनाइट सीरीज के ही फॉर्मूले थे। इसलिए 1991 में पब्लिश हुई ramanujan की बायोग्राफी का टाइटल भी the man who knew infinity ही रखा गया। जीनियस ramanujan जी की बायोग्राफी को रॉबर्ट कैनिगल ने लिखा था। बाद में इसी नाम पे एक फिल्म भी बनी जिसमें एक्टर देव पटेल ने ramanujan का कैरेक्टर प्ले किया था। यही नहीं, world renowned mathematician professor Hardy Ramanujan को वर्ल्ड का द ग्रेटेस्ट मैथमेटिशियन मानते थे। हार्डी ने वर्ल्ड के टैलेंटेड पर्सन्स का 100 मार्क्स पर असेसमेंट किया था, जिसमें उन्होंने खुद को 30 नंबर्स दिए थे, जबकि ramanujan को 100 आउट ऑफ 100 दिए थे। दोस्तों, मैथमेटिक्स की फील्ड में srinivasa ramanujan के इनकम्पेरेबल कंट्रीब्यूशन की वजह से 2012 में ramanujan की 125th बर्थ एनिवर्सरी के मौके पर चेन्नई में ऑर्गेनाइज्ड एक सेरेमनी में तत्कालीन prime minister doctor Manmohan Singh ने 22 ऑफ दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे सेलिब्रेट करने का अनाउंसमेंट किया और इसी के बाद से हर साल ये दिन नेशनल मैथमेटिक्स डे के नाम से मनाया जाता है। इस मौके पर इलाहाबाद में situated the National Academy of Science India NASI, जो इंडिया में साइंस की सबसे पुरानी अकेडमीज में से एक है, यहाँ हर साल मैथमेटिक्स डे सेलिब्रेट करने के लिए वर्कशॉप ऑर्गेनाइज की जाती है, जिसमें देश भर के स्कॉलर्स एंड स्टूडेंट्स शामिल होते हैं। इससे पहले srinivasa ramanujan के ऑनर में 2005 में ramanujan प्राइज की भी शुरुआत की गई। इसे International Centre for Theoretical Physics Ramanujan Prize यानी कि ICTP Ramanujan प्राइज भी कहा जाता है, जो वर्ल्ड के रेप्यूटेड अवार्ड्स में से एक है। ये prize Ministry of Science and Technology and Norwegian Academy of Science and Letters के थ्रू एबल फंड से इंटरनेशनल मैथमेटिकल यूनियन के सपोर्ट से डेवलपिंग कंट्रीज के ऐसे यंग मैथमेटिशियंस को दिया जाता है जिनकी एज 45 ईयर्स से कम हो। इस साल फरवरी में प्रोफेसर नीना गुप्ता को उनके affine algebraic geometry and commutative algebra में की गई रिसर्च के लिए 2021 का Ramanujan prize for young mathematicians दिया गया। दोस्तों, ये बात सच है कि srinivasa ramanujan जैसे यूनिक मेंटल एबिलिटी और अनमैचेबल पोटेंशियल वाले लोग रेयर ही होते हैं, लेकिन इतनी एक्स्ट्राऑर्डिनरी टैलेंटेड होने के बाद भी ramanujan अपने इन रिसर्चेस का क्रेडिट गॉड को ही देते हैं। जब उनसे उनके मैथ्स के इन फॉर्मूलाज के बारे में पूछा जाता था तो वो कहते थे कि वो ईश देवी नामगिरी की कृपा से ही ये सब फॉर्मूले लिख पाते हैं। srinivasa ramanujan कहते थे, मेरे लिए मैथ्स के उन इक्वेशंस का कोई मतलब नहीं जिनके जरिए मैं स्पिरिचुअल थॉट्स एक्सप्रेस ना कर पाऊं। दोस्तों, शायद सच में ऐसी प्रतिभा गॉड गिफ्टेड ही होती है जो बचपन में म्यूट समझे जाने वाले एक बच्चे को मैथमेटिक्स के आकाश का ध्रुव तारा बना देती है। तो दोस्तों, ये थी एक वीडियो जहाँ पे हमने srinivasa ramanujan जी के बारे में बात करी।
दोस्तों, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि बचपन में आपने मैथ्स में ऐसी कौन सी थ्योरम, फॉर्मूले या फिर आइडेंटिटीज़ पढ़ी हैं जो ramanujan जी के द्वारा डिस्कवर की गई थी। साथ ही दोस्तों, जैसा कि वीडियो के पहले भाग में हमने बताया कि इस वीडियो की इंपॉर्टेंस यूपीएससी मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा है और उसी इंपॉर्टेंस को देखते हुए एक सवाल हम आपके लिए छोड़कर जा रहे हैं जिसको आपको कमेंट सेक्शन में आंसर करना है। And the question is, discuss the significant contributions made by Indians to the field of mathematics. And with this question my friends, that's it for the video. I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।